हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? StrongestHunter के एपिसोड 32 के साथ हाजिर हूँ। एपिसोड की शुरुआत में हमें मिंग दिखाया जाता है जो जंगल में भाग रहा होता है और वो लीडर मिंग से बात करते हुए कहते हैं कि मैंने हमारा जो कम्युनिकेशन चैनल था उसे चेंज कर दिया है और अब हम सारे जो मेंबर्स हैं वो एक साथ बात कर सकते हैं। तो अभी जितने मेंबर्स ज्वाइन हो चुके हैं तो वो मुझे हाई कह सकते हो ताकि यहाँ पे मैं कंफर्म कर सकूं कि मेरे सारे मेंबर्स ने कनेक्ट कर लिया है। और यहाँ पे जितने भी उस मेंबर थे वो सभी हाई कहता है और वो सभी कमांडर से कहते हैं कि हमें आगे जो करना है उसे प्लीज आप इंस्ट्रक्ट कीजिए। वो कमांडर उन सभी से कहते हैं कि मैंने यहाँ पे तीन किलोमीटर के जितने भी रेडियस है उनके अंदर चेक कर लिया है, यहाँ पे कोई भी मॉन्स्टर अपीयर नहीं हुआ है। मिंग कहता है कि ऐसा कैसे, वो मॉन्स्टर डिटेक्ट क्यों नहीं हुआ? वो लीडर मिंग से बात करते हुए कहते हैं कि अभी मैंने फिर से एक और बार स्कैन किया तब मुझे पता चला कि यहाँ पे एक और मॉन्स्टर है जिसे मशीन ने डिटेक्ट किया अभी अभी। पर ये एकदम हैरानी की बात है कि हमने थोड़ी देर पहले ही चेक किया तब वहाँ पे कोई मॉन्स्टर नहीं था, पर यहाँ पे अचानक से एक मॉन्स्टर आ गया। मिंग कमांडर से कहता है कि क्या आप मुझे बता सकते हो कि वो कौन सी डायरेक्शन में है? वो कमांडर एकदम हैरान होते हुए कहता है कि वो मॉन्स्टर कोई भी डायरेक्शन नहीं आया है, वो अचानक से ही वहाँ पे अपीयर हो गया था। तभी वो कमांडर चिल्लाते हुए कहते हैं कि फैनकिन, वो मॉन्स्टर तुम्हारे पीछे ही है। और फिर हमें वहाँ पे फैनकिन दिखाई जाती है। दोस्तों ये एक्चुअल में ड्रैगन फैंग की मेंबर है। फैनकिन अपने पीछे देखती है और वो मॉन्स्टर को देखती है और वो तुरंत ही वहाँ पे शुरिकन्स फेंकती है और वो सारे जो शुरिकन्स होते हैं वो उस मॉन्स्टर के पैर में जाके लगता है, पर उस मॉन्स्टर को कुछ ज्यादा डैमेज नहीं होता। पर वो मॉन्स्टर किन के ऊपर अटैक करता है, पर किन वहां से एकदम तेजी से भाग जाती है। किन भागते हुए कमांडर से कहते हैं कि आपका जो एनालिसिस था वो एकदम करेक्ट है, वो मॉन्स्टर बिल्कुल मेरे पीछे ही था जो मेरे ऊपर अटैक भी कर चुका है। और अब मुझे इस फॉग को देखने के बाद ऐसा लग रहा है कि ये मॉन्स्टर के लिए शायद एक टेलीपोर्ट का काम करता होगा ताकि कोई भी मॉन्स्टर एक जगह से दूसरी जगह एकदम आसानी से पहुंच जाए। वो कमांडर किन से कहते हैं कि तुम जितना जल्दी हो सके उस फॉरेस्ट से बाहर आ जाओ और मैंने यहाँ पे जियो की को भी तुम्हारी मदद के लिए भेजा है। किन अपने मन में सोचते हुए कहते हैं कि अगर मैं यहाँ से बाहर गई तो वो कैंपिंग एरिया आ जाएगा और ये मॉन्स्टर को देख के मुझे ऐसा लगता है कि ये मॉन्स्टर बहुत ज्यादा स्ट्रांग हो चुका है और शायद इसका रैंक मास्टर रैंक में आता होगा और मुझे फिलहाल ऐसा तो नहीं लगता कि मैं इसको हरा सकती हूँ क्योंकि बहुत ज्यादा स्ट्रांग होता है। कमांडर रेडार पे देखते हुए कहते कि किन तुम गलत डायरेक्शन में जा रही हो, तुम्हें कैंप के पास आना था। किन जरा उदास होते हुए कहते कि मैं आप सभी को जानती हूँ और आप सभी बहुत अच्छे हो, पर प्लीज आप सभी अपना ध्यान रखना। और फिर वो ऐसा बोलते हुए वो रेडार पे से गायब हो जाती है। दोस्तों इसका मतलब कि किन अब मर चुकी है, वो मॉन्स्टर ने उसे मार दिया है। वो कमांडर ये देख के जरा रोने लग चुकी होती है और वो अपने बाकी मेंबर से कहते हैं किन ने वहाँ पे जो मॉन्स्टर था उसे दूसरी डायरेक्शन में लेके गई और फिर वो अपने आप को ही सेक्रीफाइस कर दिया उस मॉन्स्टर से। और अपने बाकी की जो मेंबर्स हैं उन सभी से इतना ही कहना चाहूंगी कि आप लोग जल्दी से जाओ और फॉग और वहाँ पे जो फॉग मॉन्स्टर्स हैं उन्हें आप ऑब्जर्व करो और जैसे आप डिस्कवर करो कि वो स्टूडेंट गैदरिंग एरिया के पास आ चुके हैं तो तुरंत ही उन सभी को मार देना। और उसके बाद हमें अगले सीन पे मिंग दिखाया जाता है और वो अपने मन में सोचते हुए कहता है कि ये फॉग के थ्रू किसी मॉन्स्टर को अंडरस्टैंड करना वो बहुत मुश्किल है। यहाँ पे हम लोग ये प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि यहाँ पे वो वाली वुमन आ सकती है जो हमें ट्रेन के समय अटैक कर रही थी, या फिर वहाँ पे स्नेक भी आ सकता है, या फिर यहाँ पे वो स्पाइडर मॉन्स्टर आ सकता है जिसने किन को मार दिया है। पर यहाँ पे सबसे बड़ी सोचने की बात तो यही है कि ये जो मॉन्स्टर्स हैं उन लोगों के पास बहुत ज्यादा इंटेलिजेंस है और साथ ही साथ उन लोगों के पास एकदम ह्यूमन के लेवल की समझ है। पर एक कमांडर मिंग को कह दे कि तुम्हारे पास वेस्ट की साइड से एक मॉन्स्टर आ रहा है। मिंग अपने सामने देखता है और वहाँ पे एक बग टाइप का मॉन्स्टर आ रहा है और फिलहाल ये जो मॉन्स्टर है इसका रैंक बहुत लो है, ये एक्चुअल में सर्वेंट रैंक में आता है। और फिर वो कमांडर रेडार पे देख के बहुत ज्यादा हैरान होती है क्योंकि वहाँ पे जो रेडार होता है उसके ऊपर बहुत ज्यादा और भी मॉन्स्टर्स आ रहे होते हैं। और वो मिंग से कहते हैं कि तुम्हारे आसपास और भी ज्यादा मॉन्स्टर्स आ चुके हैं, वो पता नहीं कैसे पर वहाँ पे अचानक से आ चुके हैं। वो मिंग कमांडर से कहता है कि कोई बात नहीं, ये मैं इन मॉन्स्टर्स को आराम से संभाल लूंगा क्योंकि इनका रैंक कुछ ज्यादा हाई नहीं है, ये सारे सर्वेंट रैंक की है। और फिर मिंग ऐसा बोलते हुए वहाँ पे जो मॉन्स्टर होता है उनके ऊपर अटैक करने लग चुका होता है और वो सारे मॉन्स्टर एकदम आसानी से मरते ही जा रहे होते हैं और वो लोग भी मिंग के ऊपर अटैक करते हैं पर उनका अटैक इतना इफेक्टिव है नहीं। और फिर मिंग वहाँ पे जितने और भी मॉन्स्टर्स होते हैं उन्हें एकदम तेजी से साथ में ही मार देता है। पर तो यहाँ पे थोड़े और मॉन्स्टर्स आते हैं जो मिंग के ऊपर अटैक करने वाला होता है, पर मिंग अपने हाथ एकदम जोरदार एकदम जोरदार तरीके से जमीन पे मारता है और उसके कारण जो सैंड होती है वो उन मॉन्स्टर्स को लगती है। कुछ मॉन्स्टर उसमें डिस्ट्रॉय हो जाते हैं और कुछ वहाँ पे बच जाते हैं। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले मैं आप सभी को एक बढ़िया से प्लेटफॉर्म के बारे में बताना चाहूंगा जिसका नाम KUKUFM है। दोस्तों KUKUFM इंडिया का लीडिंग ऑडियो बुक प्लेटफॉर्म है जहाँ पे दोस्तों आप सभी को 3000 से भी ज्यादा ऑडियो बुक्स मिलेगी, बायोग्राफीज मिलेगी और साथ ही साथ आपको समरीज भी मिलेगी। और दोस्तों जब मैं अपने वीडियोस के लिए फोटोज क्रॉप कर रहा होता हूँ तब मैं स्पेशली KUKUFM सुनना जरूर प्रेफर करता हूँ क्योंकि वहाँ पे बहुत ज्यादा अमेजिंग ऑडियो बुक्स हैं जिन्हें सुनने के बाद बहुत ज्यादा अच्छा लगता है और आपको बहुत ज्यादा नॉलेज भी मिलती है। और सबसे अच्छी बात तो मुझे ये लगती है इस प्लेटफॉर्म के बारे में कि ये जो प्लेटफॉर्म है वहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा अमाउंट में ये सारी जो बुक्स हैं वो आप सभी को ऑडियो फॉर्मेट में अवेलेबल कराते हैं क्योंकि बुक्स पढ़ने में आपको बहुत ज़्यादा टाइम लगता है और आप काम करते हुए तो बुक्स को रीड कर ही नहीं सकते, पर आप KUKUFM को कोई भी काम करते हुए अपने ईयरफोन्स को लगाते हुए आप सुन सकते हो। तो दोस्तों वैसे तो इस प्लेटफॉर्म की जो कॉस्ट है वो three ninety nine rupees per year है, पर मेरा अगर आप Coupon code use करोगे जो मैंने मेरे डिस्क्रिप्शन में और आपके स्क्रीन पे अभी प्ले हो रहा होगा, अगर आप उसे यूज करोगे तो आपको 50% ऑफ मिलेगा इसके ऊपर, तो फिर आपकी जो कॉस्ट होगी वो रुपीज वन नाइनटी नाइन हो जाएगी। तो दोस्तों ये है ना एकदम बहुत अच्छी सी डील, क्योंकि दोस्तों जब आप एक फिजिकल बुक खरीदते हो तब आपको वो जो बुक की कॉस्ट होती है वो आपको 200 से भी ज्यादा की हो सकती है और वो भी आपको सिर्फ एक ही मिलेगी 200 रुपीज में। पर दोस्तों अगर आप मेरा Coupon code use करोगे तो आपको इसका जो सब्सक्रिप्शन है वो सीधा आपको वन नाइनटी नाइन रुपीज में ही मिलेगा। तो ये कितनी अच्छी बात है कि आपको रुपीज वन नाइनटी में आपको इतनी सारी ऑडियो बुक सुनने को मिल जाएगी। और दोस्तों ये जो ऑफर है वो वन टाइम अवेलेबल है, इसके लिए दोस्तों आप जल्दी से जाइए और जो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है और साथ ही साथ उसका Coupon code दिया है उसे कॉपी करते हुए इस ऑफर को जल्दी से ले लीजिए, क्योंकि इतना अच्छा ऑफर वापस नहीं मिल सकता ना। कमांडर मिंग से कहते कि यहाँ पे जो मॉन्स्टर्स हैं वो एक्चुअल में बर्ग टाइप के हैं और साथ ही साथ वो लोग उड़ भी सकते हैं। और अभी फिलहाल इन लोगों को एनालाइज करने के बाद मुझे ऐसा, मुझे ऐसा लगता है कि तुम इन्हें पूरी तरह से मार नहीं सकते। मिंग कमांडर से कहता है कि तो फिर मैं क्या करूं इन सब का। वो कमांडर मिंग से कहते हैं कि मैंने यहाँ पे एक चीज नोटिस की है, यहाँ पे जब तुम इन सारे मॉन्स्टर्स को मारते हो वैसे ही यहाँ पे सारे मॉन्स्टर्स तो मरते हैं, वैसे तभी वैसे ही वो लोग एक जगह से वापस आ जाते हैं, वो भी एकदम बड़े अमाउंट में। और अभी फिलहाल तुम्हारे जो आसपास जो मॉन्स्टर्स हैं वो कम हो चुके हैं, पर यहाँ पे दूसरी डायरेक्शन से बहुत ज्यादा अमाउंट में मॉन्स्टर्स आ रहे हैं तो बहुत ज्यादा है। और अब वो जगह को देखते हुए मुझे ऐसा लगता है कि वो शायद उन लोगों का नेस्ट है, तो मुझे जाके उन्हें मार सकते हैं। पर यहाँ पे सोचने की बात तो यह है कि ये सारे जो मॉन्स्टर्स हैं वो तुमसे बहुत ज्यादा दूर है, मतलब कि उनका जो नेस्ट है वो बहुत ज्यादा दूर है, पर तो भी वो लोग एकदम तेजी से तुम्हारे तक पहुंच जा रहे हैं। और अब मुझे इन सभी को देखने के बाद ऐसा लग रहा है कि हम लोगों ने इन्हें बहुत ज्यादा कम आंका था। और हाँ मिंग, ये सारे जो मॉन्स्टर्स हैं वो एक्चुअल में वैली वाली एरिया में है और अब मुझे ऐसा लगता है कि वो लोग शायद हमारी कैंपिंग एरिया पे भी आ सकते हैं, तो मुझे ये वैली एरिया छोड़ के कैंपिंग एरिया में जाना होगा। और अब से मुझे ऐसा लगता है कि तुम्हें ये वैली को गार्ड करना होगा। और वहाँ पे बाकी के जो इंस्ट्रक्टर्स हैं वो लोग भी एक्चुअल में कुछ ऐसे मॉन्स्टर्स से सामना कर रहे हैं जो बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। मिंग कमांडर से कहता है कि आप हमारी चिंता मत कीजिए, आप इस जगह से जा सकती हो। वो कमांडर मिंग से कहते हैं कि मुझे पता है कि तुम ड्रैगन फैंग के मेंबर हो, तो ही मुझे ज्यादा चिंता होती है क्योंकि तुम एक स्टूडेंट ही हो फिलहाल, और मुझे ऐसा नहीं लगता कि मुझे तुम्हारे ऊपर इतनी बड़ी जिम्मेदारी डालनी चाहिए, पर फिलहाल के लिए तुम मुझे माफ कर देना, पर तुम मुझसे सिर्फ इतना प्रॉमिस करो कि तुम वहाँ पे सर्वाइव करोगे। मिंग मॉन्स्टर्स को मारते हुए कमांडर से कहता है कि हाँ मैं आपसे प्रॉमिस करता हूँ कि मैं यहाँ पे सारे मॉन्स्टर्स को मार ही दूंगा और मैं यहाँ पे अच्छे से सर्वाइव भी कर लूंगा। और फिर वो ऐसा बोलते हुए एकदम तेजी से आगे बढ़ता है और वहाँ पे जितने और भी मॉन्स्टर्स होते हैं वो उन्हें एक ही साथ खत्म कर देता है। और उसके बाद वो एक जगह पे जाता है जहाँ पे वो पोर्टल खुला होता है जिसके अंदर से वो मॉन्स्टर्स बाहर आ रहे होते हैं। मिंग उस पोर्टल को देखते हुए कहता है कि यही वो पोर्टल है जहाँ पे वो कमांडर बात करी थी मुझसे कि यहाँ से वो मॉन्स्टर्स बाहर आते हैं। सही वहाँ पे उस पोर्टल में से बहुत सारे मॉन्स्टर्स बाहर आ रहे होते हैं और वो सारे मॉन्स्टर्स मिंग के ऊपर अटैक करने के लिए आगे आए। उससे पहले मिंग अपनी पावर को रिलीज करता है और वो उन सभी के ऊपर एक टोर्नेडो वाला अटैक यूज करता है जो फैंग काई के ऊपर भी उसने यूज किया था। और मिंग के इस अटैक के कारण वहाँ पे जितने भी जो मॉन्स्टर्स थे वो सभी एक ही बार में मर जाते हैं। और उसके बाद मिंग वो जो पोर्टल होता है वो उसकी तरफ जाता है और वो पोर्टल को ध्यान से देखते हुए कहता है कि ये जो पोर्टल है वो शायद कहीं और जगह से कनेक्टेड होगा। और फिर वो ऐसा बोलते हुए उस पोर्टल के अंदर चला जाता है। पर मिंग उस पोर्टल के अंदर जाए उससे पहले वहाँ पे एक बाहर एक मॉन्स्टर आता है और वो मिंग के ऊपर अटैक करने ही वाला होता है, पर मिंग उसे सिर्फ एक ही हाथ से मार देता है। मिंग उस पोर्टल को देखते हुए कहता है कि ये मुझे बहुत अलग लग रहा है क्योंकि ये नेस्ट जैसा तो नहीं है, क्योंकि ये सारे जो मॉन्स्टर्स हैं वो लोग एक पोर्टल को यूज कर रहे हैं इस फॉग के अंदर अपीयर होने के लिए। और अब मुझे ऐसा लगता है कि मुझे इस पोर्टल के अंदर जाना चाहिए और देखना चाहिए कि इस पोर्टल के अंदर क्या है। और फिर मिंग ऐसा बोलते हुए उस पोर्टल के अंदर चला जाता है। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मैं आपसे फिर मिलूंगा इस सीरीज के अगले एपिसोड के साथ। तब तक के लिए बाय।